हेलो फ्रेंट्स, मैसल चक्दिस बाकर, मेकेनिकल एंजिनेरिंग डिपार्ट्मेंट, डॉक्टर सुभास टेकनिकल केंपस, जुनागट वती, हुँ आपनू हर्दिक स्वागत करूचुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु प्रॉब्लम स्टेटमेंट जो ये, अ कौन 40 mm डामेटर and 50 mm axis is resting on one generator on HP, which makes 30 degree inclination with VP, draw its projectionsुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु पॉजिशन मा तेनी, ते इनिशिएल पोजिशन छे टे छे एक जनरेटर, HP उपर पड़ेली छे। शाथे अपने VP साथे नो एंगल आपी दीतो चे 30D तो आ प्रोजेक्शन अपने ड्रो करवाना छे। प्रोब्लेम नी सरू बाद करिये, x y line दोरी ने रेफ्रेंस लाइन त्यार पच्छी कौन छे तेनों आपने टॉप यू बनाव सू आ टॉप यू ना एक सर्खा आपने आठ भाग पाड़ी अने तेनों नाम छे आपी देई सू A, B, C, D, E, F, G अने H त्यार पच्छी आ सर्कल ना प्रोजेक्शन वर्टिकल डिरेक्शन मा लए अने एक्सिस नी हाइट आपने आपेली छे 50 mm तो ए आपने एक्सिस दोरी अने त्यार पच्छी बदा ज जन्रेटर ने एपेक्स साथे जोडी अने आपना फ्रंट व्यू छे ए कंप्लीट करी सू अने जेते पोईट ना जे नाम छे टोप यूनी अंदर ते प्रमणे फ्रंट यूनी अंदर पन नाम नी दर्शन करसू मिद्रों ये आपने खासे ध्यान रखवानू छे के अत्यार जे आपने स्टेप वन जे बना व्यूँ छे आ स्टेप वन जे स्टेटमेंट छे प्रोब्लम स्टेटमेंट तेनी अंदर आपेलू नती परन्तु ए प्रोब्लेम ने स्वाल करवा माटे फरजियात आपने आ स्टेप बनाव उपड़ से अन्ने स्टेप नंबर वन हम्मेशा स्टेंडिंग पोजिशन नू होई छे जनरली आपने त्यार एव किदू छे के जनरेटर छे एक जनरेटर उपर कौन छे पड़ेलोज पन इनिशेली आपने प्रोब्लेम नी सरूवात हम्मेशा स्टेंडिंग पोजिशन थीज करवानी थसे हवे आपनने जयम किदू छे प्रमाणे आपने एक जनरेटर ने वीप मा श्वरी एचपी नी अंदर राखवानी छे तो आपणे मानी लहिए कि ओडेश,e-च आपणी एक जनरेटर जने आपने एचपी मा राखवी छे तो xy line उपर o-e-set करवानी measurement करी ने त्यार पची बाकी ना बदाज points चे ते आपने compass नी मदद थी ड्रो करी देशू त्यार पची आज ये आपने front view बना वियू तेना projections downward direction मा लई अने जे initial top view हतु त्यां थी horizontal projection लई अने बदाज points चे आपने मेडव वाना चे smooth hand कव थी तो आपने एक ellipse मढशे अने जे outer generator चे तेने आपने जोड़सू o1 ने c1 साथे अने g1 साथे एतले आध हई आपड़ू condition जे पेली चे ते सेटिस्फाई करी अने आपने front view अने top view चे बना वियू हवे आपने वू केवा मा आवियू चे के आ solid नी x a vp साथे 30 डिग्री नो एंगल बनावे छे तो आपने xy line साथे 30 डिग्री नो एंगल बनावी axis बनावसू अने आ axis ने reference तरीके लई बाकी ना बद्धाज points चे तेने आपने आ नवा top view नी अंदर मूख सू त्यार पचि फरीथी 8 of pure ना जे projection छे ते वर्टिकल डाइरेक्शन मा आपने उपर लही जेशू अने जे last front view आपने बना व्यू हतू त्या थी horizontal projection लही अने 9 front view छे आपने जनरेट करीशू एक पच्छी एक point आपने लेता जईशू अने आब 10 point ने क्रावानुशार जोडशू एटले आपने आरीते इलिप्स चे मढशे अने ये जे इलिप्स जे बने चे के जे शंकुनो पायो थसे ते अपने xy लाइन उपर एक जनरेटर पड़ेली हुआ ये विरिते पण देखा चे के जे o1 अने e1 चे एटले मित्र वारी ते आपने फाइनल आंसर अपने मढशे हावे त्यार पच्छी नो प्रोब्लेम जो ये अ शिलिंडर 40 mm डियमेंटर और 50 mm डियमेंटर और 50 mm डियमेंटर इस रेस्टिंग वन पॉंट ओफ बेज चर्कल अन वीपी वाइल इस एक्समेंग 45 डिगरी विथ विपी और फ्रंट वीव अप्सिस 35 डिगरी विथ एच्पी ड्रोध प्रोजेक्शन्स एलला मित्रो अहिए आपनने एक सिलिंडर आपेलो छे किजैनो डियमेंटर 40 mm डियमेंटर और 50 mm हवे हिए आपनने जे कंडिशन आपेली छे ते कंडिशन प्रमाणे जोहिए तो आपनने जे सिलिंडर छे ते वीपी उपर एक पोईट उपर होई ए विरित आपेलो छे हवे जेर्णा अपने वीपी साथे सिलिंडर ने विपी माराखवानो प्रएद्न कर्छु तो एके पोईट उपर रेसे त्यारे कोई inclination बनाव wireless तो ए step number 3 आपड़ा माटे थसे ते थसे front view, जे exercise नो front view जहे ते 35 degree नो खुणो बनावे चे विपी जाते तो आजे front view आपड़े last बनावसु, step number 3 नी अंदर त्या 35 degree नो एंगल आपड़े बनावानों थसे हावे प्रोब्लेम नी शरुवात करिये x, y, line बनावसू त्यार पच्छी cylinder बनावसू हावे अईया शरुवात आपड़े front view थी करे ली छे नहीं के top view थी आगड़ना प्रोब्लेम नी अंदर आपने शरुवात हमेशा top view थी करता था तो के तिया आपने reference HP नो आपेलो हतो अहीं आपने reference आपेलो थे VP नो थे एटले जे cylinder थे तेनो top view थेनो true shape थे आपने front view नी अंदर देखासे हवे आजे सर्कल आपड़े बना व्यू 40 mm डायमेटर नू तेना एक सर्का भाग पाड़ी सू अने आपने अनु कुटता प्रमाणे भाग पाड़ी सू आपने 8 भाग पन पाड़ी सक्किया छीए 12 भाग पन पाड़ी सक्किया छीए जेटला भाग वदारे पाड़ी सू तेटलो कव छे आपनो last मा answer नो कव ते smooth मड़ से आपने हवे आपड़े था प्रजेक्शान नी चल्लाई अने सिलिंदर नी जे हाइट छे ए हाइट प्रमाणे एक्सिस बनावी अने ते आपने टोप यू नी अंदर दोर सू हवे आ टोप यू बनी गया पछी आपनने एवु कहवाम आवियू छे के आ सिलिंदर नो जे पाया नो एक पॉइंट छे ते वे पी नी अंदर रहे लो छे अने तेनी एक्सिस वे पी साथे 45 डिगरी नो खुण बनावे छे तो आपने एक्सवाई लाइन नी नी चेना भागमा केमके आपने एन टोप यू मा बनावनू थसे तो त्या आपने 45 डिगरी नी एक रेफ्रेंस लाइन बनावसू अने आ रेफ्रेंस लाइन उपर सिलिंदर नी एक्सिस ने आपने मुकवाणी छे अने एक पॉइंट उपर आपने वी पी मा सिलिंदर ने जो राखवानो होई तो एए पॉइंट छे आपना माटे पॉइंट नंबर सी हवे जेवू टोप यू नी अंदर रेक्टेंगल बनावसू हतु एवू ज रेक्टेंगल आपना हिया बनावानू छे पन 45 डिग्री ना एंगल उपर मित्रो अटलू थाई गया पची हवे आ जे टोप यू छे तेना प्रोजेक्शन आपने वर्टिकल लेजेशू के जे थी आपने एक नव फ्रेंट व्यू मड़े अने लास्ट जे फ्रेंट व्यू बनाव्यू हतु स्टेप नंबर वन मा त्यां थी आपने होरिजोंटल प्रोजेक्शन लाई अने वाराफर्ति बदा पॉइंट्स चे मेडवानों प्रहत न करीशू यहां खास आपने ए समझवानों छे के ज्यारे आपने खाली चारज पॉइंट लेता होई अथ्वातो सरकल ना चारज भाग करता होई त्यारे आपने जे कर्व बनावानों छे के जे वक्रबन से इलिप्स जेओ ते स्मूथ बनवानी शक्यता ओछी रह से अने ये प्रेक् ये आपड़ी टॉप सर्फेस थाशे अने 1,2,3,4 ये बेज सर्फेस थाशे अने डाउनवर्ड डाइरेक्षिन मा जे एरो आप एलो छे नीचे निवाजू एरो छे त्या थी आपने जो जोही है एतले के ओब्जर्वर छे नीचे थी जोत्तु होई तो आ सिलिंडर नू फ ये अड़ो वीजीबल थोसे अन अड़ो इन्वीजीबल रेस है एटला माटे अहिया एड़ेस थी बीडेस अने एड़ेस थी दीडेस आटलो भाग छे वीजीबल छे एटले ये कंटिन्यूस बनावियो अने आछण नो जे भाग छे के जे डीडेस शीडेस अने बीडेस य ए, HP साथे, 35-degree नो, एंगल बनावे, छे, तो हवे, HP नी जै एक्सीस छे, ए, डेश, अने, बन डेश, अथवा तो, C- अने, 3- ए, जै लाइन छे, एक्सीस, तेनी साथे, अपड़े, HP साथे, 35-degree नो, खुणो बनावनों, छे, 35-degree नी एक reference line बना वी, तेना उपर आपने जे last front view बना वीू, तेने आपने त्याँ, मुक बानुँँ छे, एडले के दोर बानुँ छे त्यार पची, आजे last front view बना वीू, तेना projection आपने निचे लेशु previous जे टो post you चे, तेना projection side मा लेशु, औने 9 points मेडव शु आने आपने खास जोई आने पछी कंप्लीट करवानू छे अने आविरी ते जे लास्ट आपड़ो फाइनल आंसर छे ए आपने मड़से आरी ते आपड़ो जे सिलिंडर छे ए कंप्लीट थाई छे आई खास वेरीफाई करवा माटे क्या आपनो प्रोब्लेम साचो छे के नाई ए खास आपड़े जोई शक्किया छे ए के टोप यू नी अंदर जे आपड़े सी पोईट छे एने एकस फाई लाइन साथे टच कराव यू अने टोप यू बन्ने माथी वाराफर्ती चेक करवा थी पन अपने वेरीफाई करी शक्किये छीए त्यार पच्छी नो प्रोब्लेम जोई है अ स्क्वेर पीरामीड 30 mm बेज साइड एंड 50 mm लोंग एकस इस रेस्टिंग ओन इट्स एपक्स ओन एच्पी इत्रो अहीं या शाब नवज प्रोब्लेम आपने जोवा जही रहिया छी है कि जेनी अंदर स्क्वेर पीरामीड आपेलो छे अन्ये स्क्वेर पीरामीड पोताना एकस उपर उभू छे जनरली कोई पण सॉलीड चे पोताना बेज उपर उपेलो होई चे पण यहां आपने रिवर्स प्रोबलेम आपेलो चे एटले के जे एपेक्स चे एना उपर सॉलीड चे एह एच पी उपर उपो चे अने एनी कंडीशन जोई लेए के रिते उपो चे जोच देट इस वन स्लांट एज इस वर्टिकल एंड अ ट्राइंग्यूलर फेस थ्रू इट इस पर्पेंडिकुलर टू वीपी ड्रो इट्स प्रोजेक्शन एटले आपनने जे स्क्वेर पिर्यामिड आपेलो चे तेनी एक स्लांट एज वर्टिकल छे अने एनी जे ट्राइ आपने ट्रो करवानू चालू करिये अने समत्ता जाईचू सवप्रंथम एकस फाइलाइन बनावसू त्यार पछी जे स्क्वेर पिर्यामिड छे आपने बनावसू अब एञ्या स्क्वेर पिर्यामिड छे एए वीपी साथे 45 डीगरी नो एंगल बनावें छे टोप यू न यह आपने खास समझवानू चे यह आगड़ बात करिये आपने आजे पिर्यामिड छे तेनी स्लांट एजीस यह आपने खास दोर सू A B C अने D अने बच्चे नो जे एपेक्स चे थे ओ त्यार पछी तेना प्रोजेक्शन वर्टिकल नहीं जासू अने डाइमेंशन आपने 50 mm height तो 50 mm height नी axis बनावी अने आपने square pyramid छे बनावानू छे खास एपेक्स चे थे HP साथे touch थाई छे एकले के जे square pyramid नूँ एपेक्स चे एए xyline नी उपर आवू जोई है त्यार पछी next आपनू जे step छे ए आपने जे statement मा किदू छे के एक sland is ए वर्टिकल राखवानी छे औने ए एवी रिते वर्टिकल राखवानी छे के जे थी एक triangular face छे ए पन वीपी ने perpendicular थाई एटले मित्रों अईया o dash औने a dash आ बाजू आपनने देखाई छे एवी रिते ए xyline ने perpendicular बनावामा आवी छे एटले आपने जे initial front view बना व्यू ते front view नेज अईया दोरवानू छे पन a dash औने o dash ने perpendicular राखवानू छे xy साथे त्यार पछी तेना projection आपड़े downward direction मा लाई अने initial z of u छे त्यां थी projection horizontal लाई अने पाचा 9 points मेड़ा उसु अने आ बधा 9 points ने नामा पिदेए a1, o1, b1, c1 और d1 मेटरो आईया b1 point छे ए निचेनो point छे d1 नी लाईन माज हवे आपणे खास ए जोवानू छे के o1 औने a1 आ बनने point एकज common point छे एकज जगिया ये छे एकज जगिया ये छे in the sense ज्यारे आपणे o dash औने a dash ने एकज लाईन मा दोर सु औने front view ने उपर नी बाजू थी ज्यारे observer जो से त्यारे बनने एकज लाईन मा देखा से एटला माटे आपणे point छे बनने common मड़े छे हवे आपणे जे visible देखाई छे ए रिते आपणे जोड़तू जावानू छे औने बदाज point ने जोड़िया पछी आपणे काईक आउँ चित्र देखा से अईया square prism छे औने square prism माँ apex औने एक point एटले के base नो एक point A1 यभी एकज जग्या ये छे एटला माटे आपणे square prism छे आ रिते देखा से हवे next जे step छे आपणे step number 3 इस step number 3 आपणे एव केवा मागे छे के एक triangular face के जे vertical plane ने perpendicular आपने दोरवानी छे तो मित्रो अहीं आपणे जोई शक्किया छे के A1 O1 औने D1 आजे face छे ते विर्टिकल लाइन एटले के xy ने एक z perpendicular थाई होई ए रिते आपणे ड्रो करेलू छे एटले जे step number 2 नी अंदर आपणे टोप यू बनावियो हतो एटोप यू ने थोडो टिल्ट करवानों छे ओल्मोस्ट 45 डिगरी जेवू छे ए मेजर करवानी जरूर न थी पण xy लाइन ने perpendicular लाइन बनावि A1 D1 जेटलू माप लाई औने बाकी ना पोईंट छे ए आपणे मेडववाना छे औने आरिते टोप यू छे ए नवो बन्चे हवे आटोप यू ना प्रोजेक्शान वर्टिकल लाई जई अने जे सेकंड स्टेप नी अंदर फ्रंट यू बनावियो हतो तेना प्रोजेक्शान अपणे होरिजोंटल लाई अने फरीती नवा पोईंट्स मेडवशू के जे आपनने आपनो फाइनल आंसर आपसे एटले जे पोईंट्स मड़शा आपनने a1 देश b1 देश c1 आने d1 आने fx o1 आपधाने क्रमा अनुशार जोडी आने आपनो प्रोब्लेम चे आपने पूरो करशू खास यहां जे हिडन लाइन छे यह इन्वीजीबल जेटली पन हिडन लाइन इन्वीजीबल होई ते आपने ड्रोब करवानी छे ए खास भूलाई नहीं आपने जोई शक्या ची है के जेटली लाइन c1- साथे connected छे ते लाइन बदी hidden आउसे c1- साथे कियमके जारे आपने top view ने front माथी जोता हासू तो a c1 चे पाछाण नो पॉइंट थसे एटला माटे यह बद्धी ज लाइन hidden बन से एटले c1- थी d1- hidden लाइन आउसे औने एकज लाइन आम तो hidden आउसे बाकिने बद्धी continuous लाइन आउसे केमके आपने देखासे ओके मिद्रों तो आहाता बीजा तुराण एक प्रोब्लेम के जे projection of solid छे एए अपने समझ जिया लाइन प्रोब्लेम